Hello friend, SP education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं E M R S P G T commerce के बारे में, और इसमें जो हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं वो हम लोग अकाउंटेंसी से स्टार्ट किया था। हम लोगों ने पहली क्लास कर ली थी, आप लोगों को अच्छी तरीके से मैंने पूरी समझाने की कोशिश की है, सिलेबस को भी मैंने बताया है, और तैयारी कैसे करें, कहाँ से करें, किस प्रकार से आप लोग अपनी किताबों को देखें, एन सी ई आर टी की किताबों को देखें, साथ ही साथ मैंने सारी बातें आप लोगों को बताई हुई हैं। एग्जाम बहुत ही जल्द आप लोगों को डेट आ गई होगी, आप लोगों की हो सकता है आप लोगों का exam date पता भी हो। अगर हम लोग बात करते हैं कि लेखा शास्त्र में, लेखा शास्त्र में हम लोग पढ़ रहे हैं और लेखांकन शास्त्र में हम लोगों ने पुस्तक पालन को अच्छी तरीके से पढ़ लिया था। बुक कीपिंग क्या होती है, उसकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, उनको मैंने आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया हुआ था कि अगर हम लोग बात करते हैं पिछली क्लास की कि लेखांकन एक परिचय में हम लोगों ने क्या-क्या देखा था, तो हम लोगों ने भूमिका देखी थी। सबसे पहले भूमिका क्या है कि इनकी भूमिका में मतलब पुस्तक पालन क्या है, किससे बना है, मनुसंहिता से, इसका जो है प्रतिपादक कौन है, तो इन सभी बातों को हम लोगों ने अच्छी तरीके से समझा था। फिर उसके बाद हम लोगों ने पुस्तक पालन का अर्थ को समझा था कि पुस्तक पालन का अर्थ क्या होता है। फिर उसके बाद हम लोगों ने पुस्तक पालन के उद्देश्य या लक्ष्य के बारे में बात की थी कि उद्देश्य और लक्ष्य के बारे में ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, हो सकता है। और मैंने आप लोगों को एक बात और बताई थी कि पुस्तक पालन के अंतर्गत हम लोग किन किन को शामिल करते हैं, तो ये बातें भी मैंने आप लोगों को अच्छी तरीके से बताई हुई थी कि पुस्तक पालन में हम लोग इनको मतलब कि ये स्टेप होते हैं या फिर इनको हम लोग न्यू कह सकते हैं। न्यू मतलब लेखांकन की न्यू किसे कहा जाता है, तो पुस्तक पालन को हम लोग लेखांकन की न्यू भी कह सकते हैं। उसके बाद हम लोगों ने पुस्तक पालन की विशेषताओं के बारे में बात की थी, विशेषताओं या तत्वों के बारे में बात की थी। तो इतना मैंने मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया था। अगर आप लोगों ने पिछली क्लास को नहीं देखा है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग पहले पिछली क्लास को जरूर देखें। अगर हम लोग आज की क्लास में बात करने वाले हैं तो आज की क्लास में हम लोग लेखांकन के बारे में बात करने वाले हैं, लेखांकन अर्थ क्या होता है, इनके महत्व के बारे में बात करने वाले हैं और विशेषताओं के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं। ठीक है, तो हम लोग बिना समय गंवाए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन का अर्थ, सबसे पहले लिखा हुआ है कि लेखांकन का अर्थ क्या होता है, मीनिंग ऑफ ACCOUNTING क्या होती है। सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो लेखांकन जो है वो लेखांकन व्यापार की भाषा है। अगर पूछा जाता है कि व्यापार की भाषा क्या है तो पूछा जाएगा हिंदी है, लैटिन भाषा है, ग्रीक भाषा है। तो आप लोग बताइए कि लेखांकन जो है, व्यापार की भाषा जो है वो लेखांकन है। लेखांकन का जो आशय है, लेखांकन का आशय मौद्रिक लेन देनों का लेखा करना, क्योंकि ये स्टेप पूछे जाते हैं कि लेखांकन के स्टेप क्या क्या हैं। तो मौद्रिक लेखाओं का, लेन देनों का लेखा करना, उनको वर्गीकृत करना, निष्कर्ष निकालना, विश्लेषण करना और निर्वचन करना, ये सारे के सारे चीज़ें जो स्टेप स्टेप हैं या कदम की बात करते हैं तो ये लेखांकन के आवश्यक कदम माने जाते हैं। इसका उद्देश्य एक निश्चित अवधि के बाद, इसका उचित उद्देश्य एक निश्चित अवधि के बाद व्यापार की आर्थिक घटनाओं को संख्यात्मक माप देकर, संख्यात्मक माप देकर इन घटनाओं के आधार पर संख्यात्मक वित्तीय परिणाम की गणना करना तथा संबंधित पक्षों को, तथा संबंधित पक्षों को व्याख्यात्मक तथा वस्तुपरक आर्थिक सूचनाएं देना है। लेखांकन एक विस्तृत धारणा है, लेखांकन एक विस्तृत धारणा है। इसमें वित्तीय लेखांकन, लागत लेखांकन, प्रबंधकीय लेखांकन, कर लेखांकन और सरकारी लेखांकन भी सम्मिलित किए जाते हैं या फिर होते हैं। उसके बाद हम लोगों ने बात की है, नेक्स्ट में बात करते हैं कि लेखांकन का जो कार्य है वो तलपट बनाने से आरंभ होता है और यहाँ से भी क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं, एक बार नहीं बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और लेखांकन के बाद अगर लेखांकन का कार्य बनने से बना, तलपट बनाने से आरंभ होता है और अंतिम खाते बनाने तक जाकर समाप्त होता है। और अगर पूछा जाता है कि लेखांकन के बाद किस कौन सा कार्य होता है, लेखा, लेखांकन के बाद अगर पूछा जाता है, स्टार मार्क कर लीजिए क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि लेखांकन लेखांकन के बाद लेखांकन के बाद प्रारंभ होता है, तो याद रखिए कि लेखांकन के बाद जो है वो अंकेक्षण प्रारंभ होता है, अंकेक्षण ऑडिट जिसे बोलते हैं, अंकेक्षण प्रारंभ होता है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि लेखांकन के बाद अंकेक्षण प्रारंभ होता है। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, लेखांकन का जो कार्य है वो तलपट बनाने से आरंभ होता है, आरंभ होता है और अंतिम खाता बनाने पर जाकर समाप्त होता है। लेखांकन यहीं से प्रारंभ होता है जहां पुस्तक पालन का कार्य समाप्त होता है। लेखांकन वहां से स्टार्ट होता है जहां पर पुस्तक पालन का कार्य समाप्त होता है। और पुस्तक पालन मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। एक विद्वान है आर एन एंथोनी के अनुसार लेखांकन की पुस्त लेखांकन में पुस्तक पालन भी सम्मिलित होता है। लेखांकन का जो सैद्धांतिक पक्ष है वो कला और उसका व्यवहारिक पक्ष है विज्ञान। रहने रहने से अगर हम लोग यह रहने से यह कला और विज्ञान दोनों है। तो एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया था कि लेखांकन की प्रकृति है, लेखांकन लेखांकन की लेखांकन की प्रकृति है या फिर लेखांकन है, तो याद रखिए कि लेखांकन कला और विज्ञान दोनों है। तो याद रखिए कैसा है, कला और विज्ञान, कला और विज्ञान। जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको भी मैं आप लोगों को स्टार मार्क करता हुआ चल रहा हूं, क्योंकि साथ ही मैं आप लोगों को पता हो, ठीक है, क्योंकि लेखांकन एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था, ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था, एक क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ से पूछा गया था, एक क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ से पूछा गया था और एक क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ से पूछा गया था, यहाँ से, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आप लोगों को याद रखिए कि जितनी डिटेल है उतनी डिटेल पूरी की पूरी पढ़ाने की कोशिश करूंगा, ठीक है, और इससे ज़्यादा तो डिटेल हो नहीं सकती कि इसमें अगर हम लोग लेखांकन में शामिल करने की बात करते हैं तो इसमें हम लोग Financial Accounting की बात करते हैं, cost accounting की बात करते हैं, मैनेजमेंट ACCOUNTING की बात करते हैं। ये एक तरीके से चैप्टर है हम लोगों के, मतलब एक सब्जेक्ट है। टैक्स टैक्स हम लोग बात करते हैं, टैक्सेशन, और उसके बाद सरकारी लेखांकन की बात करते हैं तो हम लोग जीएसटी है, टैक्स है, ये कर लेखांकन में आते हैं। प्रबंधकीय लेखांकन में जैसे मान लो कैश फ्लो है, फंड फ्लो है, ये इसमें आते हैं। कॉस्ट लेखांकन में अगर हम लोग बात करते हैं, कॉस्ट शीट की बात करते हैं, मशीन पर हावर की बात करते हैं, तो इस प्रकार से Financial Accounting में रॉयल्टी है, वॉइस है, हायर परचेज है, इस प्रकार की बात करने वाले हैं, ठीक है। तो ये सब मैंने लेखांकन के बारे में आप लोगों को बताया हुआ है।
अब लेखांकन की प्रकृति के बारे में पूछा जाता है तो यहाँ पर प्रकृति नहीं, लेखांकन के बारे में आप लोगों को लेखांकन है तो लेखांकन याद रखिए, लेखांकन जो है, लेखांकन है तो लेखांकन कला और विज्ञान दोनों है। अब लेखांकन की प्रकृति के बारे में बात करते हैं कि नेचर ऑफ ACCOUNTING, तो हम लोग इनके बारे में बात करते हैं। नेचर ऑफ ACCOUNTING क्या है, कैसे है, किस प्रकार से हम लोग इनको पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन जो है वो एक पेशा है, लेखांकन एक पेशा है, ACCOUNTING ए प्रोफेशन। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आधुनिक समय में, आधुनिक समय में लेखांकन एक पेशा का रूप धारण कर चुका है। कैसे? लेखांकन का विशिष्ट ज्ञान प्राप्त, मतलब कि विशिष्ट ज्ञान प्राप्त व्यक्ति को हम लोग लेखापाल या फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट कहते हैं। जैसे सीए हम लोग बनाते हैं, सीएस बनाते हैं, तो ये काफ़ी आप लोगों के देखे होंगे कि ये संस्थाएँ लेखांकन के रूप में कई तरीके से अपना योगदान देती हैं। तो आधुनिक समय में, आज के समय में लेखांकन एक पेशे का रूप धारण कर चुका है। लेखांकन, लेखांकन का जो विशिष्ट ज्ञान प्राप्त व्यक्ति है उसे हम लोग लेखापाल या चार्टर्ड अकाउंटेंट कहते हैं। उसके बाद दूसरी प्रकृति और दूसरी प्रकृति की हम लोग बात करते हैं कि लेखांकन एक बौद्धिक विषय है, ACCOUNTING एंड इंटेलेक्चुअल डिसिप्लिन, ठीक है। तो मतलब इसमें लिखा हुआ है कि लेखांकन का विशिष्ट ज्ञान, लेखांकन का विशिष्ट ज्ञान बौद्धिक है, ठीक है। लेखांकन का एक जो विशिष्ट ज्ञान है वो यहाँ पर ये स्वरूप जो है इसको हम लोग यहाँ से कट कर देंगे क्योंकि यहाँ पर ये लेखांकन का जो विशिष्ट ज्ञान है वो बौद्धिक है, जिसे सैद्धांतिक अध्ययन तथा व्यवहारिक ज्ञान के द्वारा स्वीकार कर उसमें विशिष्टता प्राप्त की जाती है। लेखांकन का जो सिद्धांत है वो बौद्धिक है, मतलब यहाँ पर ये कहा गया है कि कोई भी लेखांकन ये नहीं है कि लेखांकन अगर मुझे ACCOUNTING करनी आती है तो मुझे ही आएगी या मेरे बच्चों को आएगी, ऐसा नहीं है कि इसका जो लेखांकन जो है वो सीखा जा सकता है, व्यवहारिक है, सैद्धांतिक है, तो इसको सीखकर इसमें विशिष्टता प्राप्त की जा सकती है, ठीक है। तो ये नहीं है कि कोई अगर मान लो मुझे आ गया तो आप, आप किसी को आएगा नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है, बौद्धिक विषय है। उसके बाद तीसरा जो प्रकृति लिखी हुई है कि लेखांकन एक सामाजिक शक्ति है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन से प्राप्त सूचनाओं का प्रयोग व्यापार का स्वामी, लेनदार, देनदार, निवेशक, जनता तथा सरकार अपने हितों में करती है। अगर हम लोग बात करते हैं कि लेखांकन में अगर कोई बात है, जैसे बैलेंस शीट है, तो बैलेंस शीट से स्वामी लोग देखेंगे, उसके बाद जो बैलेंस शीट में जो जैसे बैलेंस शीट है बैंक अपनी देखेगी, बैंक जो निवेशक जो होते हैं तो वो देखेंगे बैलेंस शीट मतलब व्यापार की बैलेंस शीट कैसी है। अगर आर्थिक स्थिति उसकी अच्छी है तो उसे और पैसा दिया जा सकता है, और अगर आर्थिक स्थिति उसकी सही नहीं है तो उसे और पैसा देने की गुंजाइश नहीं होती है। सरकार भी देखती है कि किस प्रकार से बैलेंस शीट है, लाभ हानि खाता क्या है, लाभ पे टैक्स लगाएगी सरकार। तो इसमें जो है लेखांकन करने से कई लोगों के हित अपने अपने होते हैं, तो इसलिए इसे सामाजिक शक्ति कहते हैं। लेखांकन से प्राप्त सूचनाओं का प्रयोग जो है वो व्यापार का स्वामी जिसे ओनर कहते हैं, क्रेडिटर्स, डेप्टर्स, इन्वेस्टर्स, जनता मतलब पब्लिक और गवर्नमेंट अपने हित में करती है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन एक नीति निर्माणक शक्ति है। नीति निर्माणक शक्ति है, यहाँ पर कहा गया है कि लेखांकन के आधार पर मूल्य निर्धारण, मूल्य निर्धारण की बात कर सकते हैं हम लोग, मूल्य नियंत्रण की बात कर सकते हैं, मूल्य नीति की बात कर सकते हैं, व्यापार नीति की बात कर सकते हैं, क्रय विक्रय नीति की बात कर सकते हैं, निवेश नीति की बात कर सकते हैं आदि का निर्माण होता है। सरकार भी इसी के आधार पर आयात निर्यात नीति, औद्योगिक नीति, उत्पादन नीति आदि का निर्माण करती है।
आदि का निर्माण करती है। तो यहाँ पर ही मैंने आप लोगों को जो प्रकृति बताई हुई है, तो सबसे पहले हम लोग लेखांकन एक पेशा है, लेखांकन एक बौद्धिक विषय है, लेखांकन एक सामाजिक शक्ति है और लेखांकन एक नीति निर्माणक शक्ति है। तो इस प्रकार से आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं लेखांकन का क्षेत्र या फिर स्कोप। स्कोप लेखांकन का जो कार्य है वो पुस्तक पालन के बाद प्रारंभ होता है, आरंभ होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये मैंने क्वेश्चन आप लोगों को पहले ही स्टार मार्क किया हुआ है। लेखांकन का जो कार्य है वो पुस्तक पालन के कार्य के बाद प्रारंभ होता है। इस दृष्टि के आधार पर लेखांकन के निम्नलिखित कार्य क्षेत्र कार्य क्षेत्र हैं। अब वो कौन कौन से कार्य क्षेत्र हैं? तो सबसे पहला है, यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं कि लेखांकन के क्षेत्र की बात करते हैं तो कई क्षेत्र हैं इसके, ठीक है। और उसके बाद हम लोग उद्देश्य की बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को लिखा हुआ है यहाँ पर, क्योंकि मैं आप लोगों को जो भी पढ़ाऊंगा वो फुल डिटेल पढ़ाऊंगा। लेखांकन के बारे में पढ़ाया तो मैंने फुल पढ़ाया, चाहे क्षेत्र की बात करें, चाहे विशेषताओं की बात करें, चाहे प्रकृति की बात करें। ये नहीं है कि फ्री ऑफ, मान लो यूट्यूब पे फ्री है तो मतलब फ्री जैसा पढ़ाएंगे, छोटा थोड़ा कम कम पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं है। बिल्कुल ऐसे पढ़ाएंगे जैसे पेड कोर्सों में पढ़ाते हैं आप लोगों को। ये नहीं है कि आज ये ले लिया कल ये ले लिया, हमारे यहाँ पर ये नहीं होता है। हम जो भी पढ़ाते हैं, जो भी शुरुआत करते हैं वो पूरी करेंगे, ठीक है। भले ही आप लोगों के एग्जाम हो साथ में, तो लेकिन हम ऐसा नहीं करते। आप लोग हो सकता है पहले से तैयारी कर रहे हो, ठीक है, और बहुत से लोग ये लेखांकन के बारे में जानते भी होंगे, लेकिन अपना क्या है, अपने को बताना है पूरा, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है कि पुस्तक पालन, सबसे पहला सबसे पहला यहाँ पर लिखा हुआ है कि पुस्तक पालन की प्रविष्टि की जांच करना। लेखांकन में सबसे पहला हो गया, क्योंकि पुस्तक पालन में हम लोग क्या क्या काम करते हैं, तो पुस्तक पालन में हमने पहले ही बताया हुआ है कि पुस्तक पालन में हम लोग रोजनामचा करते हैं, रोजनामचा करते हैं मतलब जर्नल करते हैं, खाता वही बनाते हैं, खाता वही खाता वही बनाते हैं, खातों के खातों के खातों के योग खातों के योग और शेष निकालते हैं, खातों के योग और शेष निकालते हैं। तो ये सारे के सारे काम, तीनों के तीनों काम हम लोग पुस्तक पालन में करते हैं। अब इसमें क्या होता है कि जो प्रविष्टियां की हुई हैं उनकी जांच हम लोग किस प्रकार से करते हैं, तो हम लोग तलपट बना के उनको कर सकते हैं। अगर ट्रायल बैलेंस के दोनों पक्ष हम लोगों के मिल जाते हैं तो हम लोग समझते हैं कि वो मतलब कि वहाँ पर जो प्रविष्टियाँ की गई हैं वो ज़्यादातर सही हैं। लेकिन अशुद्धियों की जब बात करते हैं कि तो, मतलब एरर की बात करते हैं तो एरर को भी मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, ठीक है। दूसरा यहाँ पर क्षेत्र लिखा हुआ है कि खातों को योगों तथा शेषों, खातों के योगों तथा शेषों की जांच करना। तो यहाँ पर यह भी मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि जो खाते के शेष और योग हमने किए हैं उनके शेषों की जांच हम लोग किस प्रकार से कर सकते हैं, तो तलपट से कर सकते हैं। तलपट पढ़ाएंगे तो पूरा पढ़ाएंगे आप लोगों को, ठीक है। जर्नल पढ़ाएंगे तो with MCQ with question with सब सभी सब चीज़ें सब फुल पढ़ाएंगे, ठीक है। अभी तो फिलहाल हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, फिर धीरे धीरे करके मतलब जब पूरा चैप्टर हो जाएगा तो उसके साथ ही में एमसीक्यू भी आप लोगों को समझाएंगे, कराएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दूसरा लिखा हुआ है कि तीसरा नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है कि खातों के शेष, खातों के शेष से तलपट बनाना, तो ये लेखांकन का क्षेत्र होता है। और चौथा है यहाँ पर समायोजनों का लिखना, ये भी इनका क्षेत्र होता है, तो इनको भी हम लोग लिखेंगे। और अंतिम खाते, अंतिम खाते में निर्माण खाता जैसे मैन्युफैक्चरिंग ACCOUNTING कहते हैं, ट्रेडिंग ACCOUNTING कहते हैं व्यापारिक खाता को, लाभानी खाता जैसे प्रॉफिट एंड लॉस ACCOUNTING कहते हैं, और आर्थिक चिट्ठा जैसे बैलेंस शीट कहते हैं, और जैसे हम लोग स्थिति विवरण कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थिति विवरण भी कहते हैं।
स्थिति विवरण भी कहते हैं। और तलपट को हम लोग परीक्षा सूची भी कहते हैं, सूची पत्र भी कहते हैं, परीक्षा सूची भी कहते हैं, इसे इंग्लिश में ट्रायल बैलेंस कहते हैं। तो ये सारे के सारे इनके उपनाम भी पूछे गए हैं, इनको भी हम लोग बताएंगे। उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं कि यहाँ पर जो भूल सुधार, यहाँ पर भूल सुधार लिखा हुआ है कि भूल सुधार के लेखे, भूल सुधार के लेखे करना यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं। और सातवां नंबर पे यहाँ पे लिखा हुआ है कि अंतिम खातों का विश्लेषण कर उनके आधार पर निष्कर्ष निकालना। तो ये इनका सबसे लास्ट आखिरी स्टेप लिखा हुआ है यहाँ पर, या फिर क्षेत्र की बात हम लोग करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया कि प्रविष्टियों की जाँच की, खातों की जाँच की, खातों के तलपट, खातों की जाँच करने के बाद उनके शीर्षों से हम लोगों ने तलपट बनाया। तलपट बनाएंगे किस प्रकार से बनाएंगे, तीन विधियाँ होती हैं। एक विधि होती है योग विधि, एक विधि होती है योग विधि जैसे कहते हैं योग विधि, दूसरी होती है हम लोगों की शेष विधि होती है, शेष विधि बनाएंगे, शेष विधि भी बताएंगे आप लोगों को। और तीसरी होती है योग और योग और शेष विधि दोनों, योग और शेष विधि दोनों। तो ये इनको भी बताएंगे, पूरा बताएंगे, ठीक है, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, उसके बाद हम लोग लेखांकन के उद्देश्य की बात करते हैं कि लेखांकन के उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ACCOUNTING. लेखांकन करने के क्या उद्देश्य हैं, ये काम हम क्यों करते हैं। प्रत्येक काम का कोई ना कोई उद्देश्य होता है। अगर आप लोग यूट्यूब से पढ़ते हैं या फिर कोई कोई काम करते हैं तो कोई पैसे के लिए काम करता है, ठीक है, और कोई अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए काम करता है। तो बहुत से तरीके होते हैं, प्रत्येक काम का कोई ना कोई उद्देश्य होता ही होता है। अगर मैं भी आप लोगों को यूट्यूब पर पढ़ाता हूँ तो अपना भी कोई ना कोई उद्देश्य होगा पैसों के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या है कि लेखांकन का उद्देश्य, लेखांकन का उद्देश्य है तो सबसे पहले उद्देश्य की बात करते हैं, अशुद्धियों पर नियंत्रण कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है कि इससे हम लोग अशुद्धियों पर नियंत्रण कर सकते हैं। तलपट बनाएंगे, आर्थिक चिट्ठा बनाएंगे और इससे हम लोग अशुद्धियों की जांच कर सकते हैं। शुद्ध लाभ हानि खाते की जानकारी, लाभ हानि, लाभ और हानि की गणना कर सकते हैं हम लोग, ये भी इनके उद्देश्य में आ सकता है कि लाभ हानि की जानकारी कर सकते हैं। समायोजन करना, समायोजन करना भी इनका एक उद्देश्य होता है, तो समायोजन कर भी सकते हैं हम लोग, समायोजन भी कर सकते हैं, एडजस्टमेंट जैसे कहते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि वित्तीय स्थिति की जानकारी, नॉलेज ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, वित्तीय स्थिति की जानकारी, हम लोग लाभ कहाँ है, कहाँ पर कौन सी स्थिति पर हम लोग हैं, जिसे हम लोग क्या बनाएंगे, तो इसके लिए हम लोग स्थिति, स्थिति विवरण बनाएंगे, स्थिति विवरण बनाएंगे, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग बैलेंस, बैलेंस शीट, बैलेंस शीट कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं कि कर योग आय का निर्धारण करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर क्या पता चलेगा, हमें अपनी प्रॉफिट पता चलेगी। प्रॉफिट मतलब कि हम लोग यहाँ पर ग्रॉस प्रॉफिट हमें पता चलेगा, ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट हमें पता चलेगा, हमें नेट प्रॉफिट पता चलेगा, नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट पता चलेगा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग शुद्ध लाभ कहते हैं, शुद्ध लाभ, ठीक है, शुद्ध लाभ कहते हैं, शुद्ध लाभ हमें पता चलेगा। और अब जब लाभ पता चलेगा तो उस पर टैक्स भी पता चलेगा कि हम लोग कितना टैक्स लगेगा हम पर, तो ये टैक्स की बात हम लोग करेंगे, ठीक है। तो कर योग आय का निर्धारण, कर योग आय का निर्धारण मतलब कि कितनी कर पर, कितनी आय पर टैक्स लगेगा। वैधानिक उद्देश्य, लीगल उद्देश्य भी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि संबंधित पक्षों को सूचना देना, संबंधित पक्षों को सूचना देना, जो भी पक्ष हैं आप लोगों के उनको सूचना देना। और अंकेक्षण का आधार अगर पूछा जाता है कि अंकेक्षण का आधार यहाँ पर, तो आप लोग मोस्ट ही कर लीजिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अंकेक्षण का आधार, तो अंकेक्षण का आधार क्या है, तो लेखांकन जो है वो हम लोग बात करने वाले हैं कि लेखांकन, लेखांकन अंकेक्षण का, लेखांकन अंकेक्षण का, अंकेक्षण का आधार है, लेखांकन अंकेक्षण का आधार है। और अगर पुस्तपालन का पूछा जाता है तो पुस्तपालन, पुस्तपालन, पुस्तपालन लेखांकन का, पुस्तपालन लेखांकन का, लेखांकन का आधार, आधार है। अगर बात करते हैं कि लेखांकन में हम लोग क्या-क्या सम्मिलित करते हैं, लेखांकन में शामिल, लेखांकन में हम लोग शामिल क्या-क्या करते हैं, तो लेखांकन में हम लोग बात करते हैं तो वित्तीय लेखांकन की बात करते हैं, वित्तीय लेखांकन की बात करते हैं, Financial Accounting जिसे मैंने आप लोगों को 22 क्लासें कराई हुई हैं, Financial Accounting की बात करते हैं हम लोग का जो है लागत लेखांकन की बात करते हैं, लागत लेखांकन जिसे हम लोगों ने cost accounting, इसकी भी 20-22 क्लासें कराई हुई हैं, ठीक है। प्रबंधकीय लेखांकन की बात करते हैं, प्रबंधकीय लेखांकन की बात करते हैं, प्रबंधकीय लेखांकन की बात करते हैं, ठीक है। मैनेजमेंट अकाउंटिंग, इसकी भी समथिंग 3 4 या 5 क्लासें करवाई हुई हैं। उसके बाद हम लोगों ने कर की बात करते हैं, कर में 19-20 क्लासें करवाई हुई हैं, कर लेखांकन की बात करते हैं, कर लेखांकन की बात करते हैं हम लोग। सरकारी लेखांकन की बात करते हैं, सरकारी लेखांकन की बात करते हैं, सरकारी लेखांकन की बात करते हैं। तो ये सभी के सभी इसमें शामिल होते हैं। तो लेखांकन में शामिल क्या क्या होते हैं इनको भी मैंने आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया। उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं लेखांकन के आधुनिक कार्य। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन के जो आधुनिक कार्य हैं या फिर वर्तमान समय के जो कार्य हैं, रचनात्मक कार्य करना। सबसे पहला यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन के रचनात्मक कार्य के अंतर्गत, क्योंकि कार्य पूछे जाते हैं, रचनात्मक कार्य में क्या क्या आता है, तो रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आर्थिक परिणामों को निकालना, निकालना, अशुद्धियों को दूर करना, छल कपट, छल कपट पर नियंत्रण रखना और लेखांकन के सिद्धांतों के आधार पर खातों को रखना, तो ये रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आता है। रचनात्मक कार्य के अंतर्गत मैंने अभी आप लोगों को बताया और दोबारा बता रहे हैं कि लेखांकन के रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आर्थिक परिणामों को निकालना, अशुद्धियों को दूर करना, छल कपट पर नियंत्रण रखना और लेखांकन के, लेखांकन यहाँ पर लेखांकन ये टाइपिंग एरर है सॉरी, लेखांकन के सिद्धांतों के आधार पर खातों को रखना, तो ये इनके कार्य के अंतर्गत आता है। और कौन से कार्य के अंतर्गत आता है? रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आता है। दूसरा जो कार्य लिखा हुआ है अभिलेखन कार्य। अभिलेखन कार्य की बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन के अभिलेखन कार्य के अंतर्गत हम लोग तलपट, तलपट निर्म-, तलपट बनाते हैं, निर्माण खाता जिसे मैन्युफैक्चरिंग अकाउंटिंग कहते हैं, व्यापार खाता जिसे ट्रेडिंग अकाउंटिंग कहते हैं, लाभहानि खाता और आर्थिक चिट्ठा का निर्माण हम लोग करते हैं। तो पूछा जाए जैसे मान लो कि तलपट हम लोग लेखांकन के किस कार्य के अंतर्गत आता है, तो तलपट लेखांकन के अभिलेखन कार्य के अंतर्गत आता है। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं।
उसके बाद तीसरा नंबर जो कार्य लिखा हुआ है, परीक्षात्मक कार्य। परीक्षात्मक कार्य का मतलब होता है जाँच करना। परीक्षा मतलब क्या होती है? परीक्षा में मतलब जाँच होती है कि कौन बच्चा कितना होशियार है, कौन बच्चा कितना कमजोर है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि परीक्षा संबंधी यहाँ पर लेखांकन के परीक्षात्मक कार्य के अंतर्गत लेखों तथा लेखों और खातों की जाँच, वैधानिक खातों की जाँच, आर्थिक चिट्ठा की जाँच और वित्तीय विवरणों की जाँच करना होता है, क्योंकि यहाँ पर जाँच ही से संबंधित है। जो हमने ऊपर बनाया हुआ है, अभिलेखन मतलब रिकॉर्डिंग की हुई है, उसकी जाँच करेंगे हम लोग परीक्षात्मक कार्य के अंतर्गत। सभी की खातों की जाँच करेंगे, वैधानिक खातों की जाँच करेंगे, आर्थिक चिट्ठा की जाँच करेंगे, वित्तीय विवरणों की जाँच करेंगे। वित्तीय विवरणों में वही व्यापारिक खाता, लाभानी खाता, आर्थिक चिट्ठा और निर्माणी खाता आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कार्य जो लिखा हुआ है व्याख्यात्मक कार्य। अब व्याख्यात्मक कार्य में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो व्याख्यात्मक कार्य में यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन के व्याख्यात्मक कार्य, व्याख्या करना, व्याख्या करना कि मतलब हमने इस साल में और उस साल में, मतलब 2011 में, 2011 में और 2012 में, 2011 और 12 में हम लोगों ने कितना कैश का आया है या कैश मेरा गया है। तो इस प्रकार से हम लोग व्याख्या करेंगे। तो इस मतलब कि लेखांकन के व्याख्यात्मक कार्य के अंतर्गत वित्तीय विवरणों और आर्थिक प्रतिवेदनों को तैयार करना होता है। इसके अंतर्गत हम लोग अनुपात विश्लेषण जैसे रेशियो एनालिसिस कहते हैं, रोकड़ प्रवाह विवरण जैसे कैश फ्लो कहते हैं, कोष प्रवाह जैसे फंड फ्लो आदि बनाए जाते हैं। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि एक बार एक क्वेश्चन पूछा गया था, मैं आप लोगों को बता देता हूँ, एक सेकंड, कहाँ पर यहाँ पर पूछा गया था कि, कि रोकड़ प्रवाह विवरण, रोकड़ प्रवाह विवरण, रोकड़ प्रवाह विवरण लेखांकन के, लेखांकन के किस कार्य के अंतर्गत, किस कार्य के अंतर्गत, तो रोकड़ प्रवाह विवरण लेखांकन के किस कार्य के अंतर्गत, किस कार्य के अंतर्गत, किस कार्य के अंतर्गत आता, आता है। तो ये क्वेश्चन ये पूछा गया था। तो इसका राइट आंसर क्या है आप लोगों को, वो बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने बताया है कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। मैंने अभी आप लोगों को बताया हुआ है यहाँ पर कि वो हम लोगों का कौन सा कार्य हो जाएगा, व्याख्यात्मक कार्य हो जाएगा। व्याख्यात्मक कार्य मतलब चार ऑप्शन दिए थे, तो यहाँ पर याद रखिए कि ये कौन सा क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था, व्याख्यात्मक कार्य। ठीक है, मैं सभी बातें आप लोगों को समझा रहा हूँ, साथ ही साथ में बता भी रहा हूँ किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, उसके बाद सूचनात्मक कार्य होता है और सूचनात्मक कार्य में यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन के सूचनात्मक या सूचनायक कार्य के अंतर्गत व्यापार से संबंधित पक्षों की व्यापार के आर्थिक परिणामों की विवरणात्मक और वस्तुपरक आर्थिक सूचना दी जानी चाहिए। आर्थिक चिट्ठा, चिट्ठा जिसे कहते हैं, आर्थिक चिट्ठा और वित्तीय विवरणों के आधार पर आर्थिक सूचनाएँ निर्मित की जाती हैं। मतलब कि सूचनात्मक हम लोगों को सूचना देनी है कि हमारी स्थिति कैसी है, हमने कितना लाभ कमाया। तो ये किसके लिए हम लोग किस इसके, इसके लिए क्या बनाते हैं, इसके लिए हम लोग आर्थिक चिट्ठा बनाते हैं और वित्तीय विवरण मतलब कि व्यापार खाता, लाभानी खाता बनाते हैं, जिससे लोगों को सूचना मिल सके, अंशधारियों को सूचना मिल सके, लेनदारों को सूचना मिल सके, जो निवेशक हैं उनको सूचना मिल सके कि किस प्रकार से कंपनी ने प्रॉफिट कमाया या लाभ कमाया या हानि कमाई। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं वैधानिक कार्य। वैधानिक कार्य में हम लोग टैक्स की बात करेंगे। तो लेखांकन के वैधानिक कार्य के अंतर्गत व्यापारिक अधिनियमों के अनुसार वैधानिक खातों का निर्माण किया जाता है। साथ ही करों के निर्धारण हेतु आयकर रिटर्न, बिक्री कर रिटर्न आदि विवरण भी बनाया जाता है। तो वैधानिक कार्य के अंतर्गत हम लोग टैक्स की बात करते हैं, Income tax रिटर्न की बात करते हैं और सेस टैक्स रिटर्न की बात यहाँ पर करने वाले हैं। और यहाँ पर नेक्स्ट लिखा हुआ है कि प्रबंधकीय कार्य। अब प्रबंधकीय कार्य में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो लेखांकन के प्रबंधकीय कार्य के अंतर्गत प्रबंध की आवश्यकताओं के अनुरूप आवश्यक सूचनाएँ और आर्थिक विवरण बनाए जाते हैं। प्रबंधकीय लेखा विधि की तकनीकों के द्वारा वे कार्य किए जाते हैं। और लास्ट यहाँ पर कार्य लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर एक लास्ट कार्य हम लोगों का लिखा हुआ है सामाजिक कार्य। लेखांकन के सामाजिक कार्य के अंतर्गत हम लोग बात करते हैं तो देश के समाज के लिए व्यापार की वित्तीय स्थिति के विषय में आर्थिक सूचनाओं का निर्माण किया जाता है। तो देखो यहाँ पर यहाँ पर जो मोस्ट मोस्ट है, मैंने सभी बातें आप लोगों को बताई हुई हैं, ऐसी कोई डिटेल नहीं है जो मैंने आप लोगों को ना बताई हो। लेखांकन के आधुनिक कार्य के अंतर्गत रचनात्मक कार्य, रचनात्मक कार्य में अशुद्धियों को दूर करना, छल कपट पर नियंत्रण रखना, आर्थिक परिणामों को निकालना, ये सभी रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आते हैं। अभिलेखन कार्य के अंतर्गत हम लोग तलपट बनाते हैं, निर्माण खाता बनाते हैं, व्यापार खाता बनाते हैं, लाभानी खाता बनाते हैं और आर्थिक चिट्ठा का निर्माण करते हैं। परीक्षात्मक कार्य में हम लोगों ने जो अभी बनाया हुआ है उसकी जाँच करेंगे और व्याख्यात्मक कार्य के अंतर्गत हम लोग व्याख्या करेंगे कि हम लोगों ने उस साल में और इस साल में कितना कमाया, कितना गया, कितना कमाया, इस प्रकार से हम लोग व्याख्या करेंगे। और व्याख्या करने के लिए हम लोग अनुपात विश्लेषण, रोकड़ प्रवाह विवरण और कोष विवरण आदि बनाए जाते हैं। सूचनात्मक कार्य के अंतर्गत हम लोग किसी वस्तु, किसी को सूचना देंगे और सूचना संबंधी हम लोग आर्थिक चिट्ठा बनाएँगे, वित्तीय विवरण के आधार पर आर्थिक सूचनाओं का निर्माण करेंगे। वैधानिक कार्य के अंतर्गत हम लोग टैक्स की बात करने वाले हैं। प्रबंधकीय कार्य के अंतर्गत हम लोग प्रबंध की तकनीकों के द्वारा के बारे में बात करने वाले हैं, कार्य किए जाते हैं। और सामाजिक कार्य के अंतर्गत लेखांकन के सामाजिक कार्य के अंतर्गत देश और समाज के व्यापार की वित्तीय स्थिति के विषय में आर्थिक सूचनाओं का निर्माण किया जाता है। तो ये सभी के सभी मैंने आप लोगों को आज की क्लास में मैंने आप लोगों को ये सारी की सारी बातें बताई कि लेखांकन का अर्थ क्या होता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग प्लीज़ मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, SP Education. मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मेहनत करने वाला हूँ और आगे ऐसे ही आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ। लेखांकन का कार्य की बात करिए, मैंने अच्छी तरीके से आप लोगों को कार्य के बारे में बताया। फिर मैंने आप लोगों को लेखांकन की प्रकृति के बारे में बताया, जो मोस्ट जो क्वेश्चन मोस्ट थे वो भी मैंने आप लोगों को साथ ही साथ में डिस्कस किए हैं। विद एमसीक्यू भी बताएंगे आप लोगों को, टेंशन मत लीजिए, एमसीक्यू भी कराएंगे, बिल्कुल पेड कोर्स की तरीके से पढ़ाने वाले हैं आप लोगों को। उसके बाद लेखांकन के प्रकृति के बारे में बात की मैंने आप लोगों को, लेखांकन के क्षेत्र की बात की कि लेखांकन के क्षेत्र के अंतर्गत हम लोग क्या क्या करने वाले हैं। उसके बाद मैंने आप लोगों को लेखांकन के उद्देश्य बताए कि लेखांकन के उद्देश्य हम लोग किस प्रकार लिए हम लोग लेखांकन की बात करते हैं हम लोग। उसके बाद मैंने आप लोगों को लेखांकन के आधुनिक कार्य बताए कि आधुनिक कार्य में कौन कौन से शामिल किए जाते हैं। हो सकता है कार्य के बारे में पूछा जाता है कि लेखांकन के कार्य इनमें से कौन से होते हैं या फिर इनमें से कौन से नहीं होते हैं, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आज की क्लास अगर आप लोगों को अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग लाइक जरूर करें और SP Education चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आप लोगों के लिए और भी आगे क्लासें लेकर आने वाला हूँ। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और SP Education चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज की क्लास के लिए thank you, thank you for watching.